Hello everyone, good morning to all of you. बच्चे, मैंने आपको कार्बोहाइड्रेट स्टार्ट करवाया था, उसमें मोनोसेक्राइड करवा दिए थे। मोनोसेक्राइड में ट्रायोजिस से लेके हेप्टोजिस तक हमने कर लिए थे। Trioses, then tetroses, then pentoses, hexoses और हेप्टोजिस। ठीक है, मोनोसेक्राइड हमारे कंप्लीट हो चुके थे। अच्छा हाँ बच्चे, आप सबको कन्फ्यूज़न ये है कि मैंने बताया था मोनोसेक्राइड में सिंगल फंक्शनल ग्रुप होगा। क्या होगा? सिंगल फंक्शनल ग्रुप, या तो वो एल्डिहाइडिक हो सकता है या फिर वो क्या हो सकता है, कीटोनिक हो सकता है। ठीक है, ये चीज़ में बच्चों को कन्फ्यूजन हो रही थी। मैंने सिंगल फंक्शनल ग्रुप बोला है, ना कि सिंगल हाइड्रोजन या सिंगल हाइड्रोक्सल बोला है। क्या बोला है? सिंगल फंक्शनल ग्रुप, या एल्डिहाइडिक होगा या क्या होगा, कीटोनिक होगा, उनको हम क्या बोलते हैं, मोनोसेक्राइड। उसके अलावा एक और चीज़ की कन्फ्यूज़न थी बच्चों को कि carbohydrates are the hydrates of carbon, इसका क्या मतलब है? देखो, हाइड्रेट्स ऑफ कार्बन या हाइड्रोजिनेशन ये क्या इंडिकेट करती है, वाटर। ठीक है, तो कार्बोहाइड्रेट मतलब कार्बन के साथ, हाइड्रेट्स ऑफ कार्बन का मतलब कार्बन के साथ वाटर मॉलिक्यूल की अटैचमेंट होना। अब वाटर मॉलिक्यूल अटैच कैसे होता है? इस तरह से एक साइड हाइड्रोक्सल आ जाता है, एक साइड हाइड्रोजन आता है। देखो वाटर मॉलिक्यूल जो होता है ना, अगर इसकी ब्रेकेज की जाए H positive plus O H negative होता है। ठीक है, और ये इस तरह से ब्रेक हो जाता है वाटर मॉलिक्यूल, और जब ये वाटर मॉलिक्यूल की ये ब्रेकेज, ब्रेकेज के बाद जब वो कार्बन के साथ अटैच होगा, उसको हम क्या बोलेंगे, हाइड्रेट्स ऑफ कार्बन। ठीक है, हाइड्रेट्स ऑफ कार्बन। ये आप सबको कन्फ्यूजन थी। अब ओलिगोसेक्राइड करने से पहले, जैसे मैंने आपको मोनोसेक्राइड बताया, ओलिगोसेक्राइड बताया, पॉलीसेक्राइड बताया, मोनो, ओलिगो और पॉली को छोड़ दो, जो सेक्राइड टर्म है, ठीक है, सेक्राइड टर्म जो है, इसका ये जो टर्म है ग्रीक वर्ड से डिराइव हुई है, जिसका मतलब क्या होता है, शुगर। ठीक है, शुगर क्यों? क्योंकि स्वीट टेस्ट के होते हैं। ठीक है, तो सेक्राइड जो है ये क्या इंडिकेट करेगी, शुगर मॉलिक्यूल। सेक्राइड का मीनिंग क्या है, शुगर। मोनो का मतलब आ गया सिंगल, सेक्राइड का आ गया शुगर, ओलिगो का मतलब आ गया मोर देन वन या मोर देन टू, ठीक है, सेक्राइड का आ गया शुगर। पॉली का मतलब बहुत सारे, मेनी, ठीक है, उस और सेक्राइड का आ गया शुगर। ठीक है, तो इस तरह से सेक्राइड का मतलब क्या है, शुगर है। अब हम आते हैं किस पे, ओलिगोसेक्राइड पे। जो ओलिगोसेक्राइड है बच्चे, इसमें दो से दस मोनोसेक्राइड, मतलब two to ten monosaccharides combine होंगे तो हमारे पास क्या बनेगा, ओलिगोसेक्राइड बनेगा। टू टू टेन मोनोसेक्राइड मिलके ओलिगोसेक्राइड्स बनाते हैं। अब मिलते कैसे, मतलब एक मोनोसेक्राइड है, इसके साथ दूसरा अटैच होगा, तीसरा, चौथा, पांचवा, दस तक अटैच हो सकते हैं। जब ये अटैच हो रहे होते हैं, अटैचमेंट किस वजह से होती है, by the process of condensation. Condensation के थ्रू क्या होती है, अटैचमेंट होती है। और कंडेंसेशन में हमेशा वाटर मॉलिक्यूल लॉस होगा और जो दो डिफरेंट मोनोसेक्राइड्स हैं वो आपस में क्या करेंगे, जुड़ेंगे। ठीक है, और OLIGOSACCHARIDES को हम फर्दर दो कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं, डाइसेक्राइड और ट्राइसेक्राइड। डाइसेक्राइड मतलब जो दो मोनोसेक्राइड्स के मिलने से बनेगा, ट्राइसेक्राइड जो तीन मोनोसेक्राइड्स के मिलने से बनेगा। ठीक है, डाइसेक्राइड जो दो मोनोसेक्राइड, ट्राइसेक्राइड जो तीन मोनोसेक्राइड्स के मिलने से बनेगा।
अब अगर बात करें पहले डाइसेक्राइड की बात करते हैं। डाइसेक्राइड जैसे मैंने बताया formed by the combination of two monosaccharide दो, कोई भी दो हो सकते हैं, वो सिमिलर भी हो सकते हैं, वो अलग अलग भी हो सकते हैं, ठीक है? और कैसे इनकी कम्बिनेशन किस प्रोसेस से होगी? By the process of condensation condensation का मतलब कि वो दोनों जुड़ेंगे वाटर मॉलिक्यूल लॉस होगा और उन दोनों की अटैचमेंट हो जाएगी, ठीक है? कंडेंसेशन के प्रोसेस से डिफरेंट मोनोसेक्राइड्स क्या करेंगे? एक दूसरे के साथ जुड़ेंगे। अब जो मोनोसेक्राइड्स जुड़ते हैं वो सिमिलर भी हो सकते हैं डिसिमिलर भी हो सकते हैं, ठीक है? डाइसेक्राइड्स की एग्जांपल्स क्या है? माल्टोज है, सुक्रोज है और लैक्टोज है, ठीक है? माल्टोज, सुक्रोज और लैक्टोज। अब ये देखो सबसे पहले जो एग्जांपल है माल्टोज की, इस तरह से ग्लूकोज माल्टोज में जो मोनोसेक्राइड्स है वो सिमिलर हैं। देखो एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल दूसरा ग्लूकोज मॉलिक्यूल, आपस में दोनों की क्या हो रही है? कंडेंसेशन, जुड़ रहे हैं, कॉम्बिनेशन हो रही है। और ये देखो ना, आ, मैंने जैसे आपको बताया था लास्ट टाइम पे, मैंने आपको जो फॉर्मूला बताया था, एक साइड हमेशा ओ OH होता है तो दूसरी साइड एच होगा, दूसरा कार्बन यहाँ एच हो जाएगा और इधर ओ OH हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या हुआ है कंडेंसेशन में आपको बताती हूँ, ये इस वाले पोर्शन में हुई है कंडेंसेशन। देखो यहाँ पे भी एच है, यहाँ पे भी एच है, इनके अपोजिट डायरेक्शन में क्या थे? ओ एच ओ एच, तो O H plus O H ये था। अब ये मॉलिक्यूल रिलीज हो गया वाटर बन के, बचा एक ही ऑक्सीजन, और वो ऑक्सीजन कहाँ पे है ये देख लो, ये ये जो कंबाइन हो रहा है, ठीक है। इस तरह से कंडेंसेशन होती है, वाटर मॉलिक्यूल बाहर निकल जाता है और जो बचता है वो इस तरह से कंबाइन हो जाता है। अब देखो एक ग्लूकोज सेम उसी तरह का दूसरा ग्लूकोज, कंडेंसेशन हुई, वाटर मॉलिक्यूल रिलीज हो गया और दोनों आपस में जुड़ गए। जो जुड़ने वाला बॉन्ड बना है एक ग्लूकोज और दूसरे ग्लूकोज के बीच में ऑक्सीजन के थ्रू जो बॉन्ड बना है उसको बोलते हैं ग्लाइकोसिडिक लिंकेज, ग्लाइकोसिडिक लिंकेज, ठीक है। और ये कौन सी ग्लाइकोसिडिक लिंकेज है? Alpha one, alpha one four linkage, alpha one four linkage बनती है किसमें? माल्टोज में, ठीक है। उसी तरह सुक्रोज जो है, सुक्रोज भी हमारे पास डाइसेक्राइड है। अब माल्टोज और सुक्रोज में क्या डिफरेंस है? माल्टोज में ग्लूकोज प्लस ग्लूकोज था, सुक्रोज में ग्लूकोज प्लस फ्रुक्टोज है। और ग्लूकोज और फ्रुक्टोज में आपको डिफरेंस पता ही होगा, मैंने बताया था ग्लूकोज के साथ एल्डिहाइडिक ग्रुप है, फ्रुक्टोज के साथ कीटोनिक ग्रुप है। बाकी केमिकल फॉर्मूला दोनों का सिमिलर है, ठीक है। तो लेकिन अरेंजमेंट की वजह से, एल्डिहाइडिक और कीटोनिक ग्रुप की वजह से इन दोनों में, इन दोनों की फंक्शनिंग में वेरिएशन आ जाती है। तो ग्लूकोज प्लस फ्रुक्टोज दोनों मिलके क्या बनाएंगे हमारे पास? सुक्रोज। अब ग्लूकोज और फ्रुक्टोज में ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड तो ऑब्वियसली बनेगा ही बनेगा, लेकिन लिंकेज कौन सी होगी? वन फाइव लिंकेज, ठीक है। ये देख लो, एक ग्लूकोज का कार्बन नंबर वन और जो फ्रक्टोज है कार्बन नंबर फाइव आपस में क्या करेंगे? लिंकेज शो करेंगे, ठीक है। तो माल्टोज है सिमिलर मोनोसेक्राइड्स के बनने से और जो हमारे पास सुक्रोज है अलग अलग मोनोसेक्राइड्स के बनने से जो बनाएगा वो हमारे पास क्या है? सुक्रोज। उसके बाद नेक्स्ट है लैक्टोज। लैक्टोज किसकी कॉम्बिनेशन से बनेगा? बाई ग्लूकोज एंड ग्लैक्टोज। अब ग्लूकोज और गैलेक्टोज का आपको डिफरेंस पता है, याद है? ग्लूकोज में बी एल्डिहाइडिक ग्रुप है और गैलेक्टोज में बी एल्डिहाइडिक ग्रुप है। डिफरेंस कहाँ पे आता है? गैलेक्टोज में कार्बन थ्री और कार्बन फोर पे सेम साइड पे हाइड्रोक्सिल ग्रुप अटैच हो जाते हैं। सिर्फ यही डिफरेंस है, बाकी कोई डिफरेंस नहीं है ग्लूकोज और गैलेक्टोज। ठीक है, तो ग्लूकोज और गैलेक्टोज में भी one four glycosidic bond linkage बनती है, लेकिन बीटा, अल्फा नहीं, beta one four glycosidic bond की लिंकेज बनती है। और जो ग्लूकोज और गैलेक्टोज के मिलने से बनेगा लैक्टोज। लैक्टोज किसमें होता है? हमारे मिल्क में होता है। ठीक है, यहाँ तक थे हमारे पास क्या? डाइसेक्राइड। उसके बाद है ट्राइसेक्राइड। ट्राइसेक्राइड मतलब जो तीन मोनोसेक्राइड्स के जुड़ने से बनेगा। जुड़ेंगे कैसे? वही the process of dehydration, water molecule loss होगा और डिफरेंट डिफरेंट मोनोसेक्राइड जुड़ना शुरू कर देंगे। ठीक है, तो इसके एक ही एग्जांपल है रेफिनोज है, रेफिनोज, रेफिनोज। ठीक है, जो किसके कॉम्बिनेशन से बनेगी? Glucose, galacto, fructose plus galactose, इन तीनों की कॉम्बिनेशन से हमारे पास क्या बनेगा? रेफिनोज। ठीक है, ये देखो मैंने ग्लूकोज बताया, फ्रक्टोज बताया और गैलेक्टोज बताया। सेम वही प्रोसेस रहेगा डिहाइड्रेशन का, कंडेंसेशन का, और इस तरह से सारे जुड़ के क्या बना देंगे हमारे पास एक रेफिनोज। ठीक है, यहाँ तक थे डाइसेक्राइड्स। उसके बाद हमारे पास आते हैं पॉलीसेक्राइड्स। पॉलीसेक्राइड्स में hundreds of more than ten, दस से ज़्यादा शुरू हो जाते हैं और हंड्रेड थाउजेंड ऑफ मोनोसेक्राइड्स जुड़ते हैं, तो हमारे पास क्या बनते हैं? पॉलीसेक्राइड्स। ठीक है, इसमें हंड्रेड्स ऑफ मोनोसेक्राइड्स जुड़ जाएंगे और हमारे पास पॉलीसेक्राइड्स बनेंगे। और पॉलीसेक्राइड्स भी बनते हैं by the process of dehydration. ठीक है, मतलब वाटर मॉलिक्यूल लॉस होगा और हमारे पास पॉलीसेक्राइड्स बनेंगे। अब जो पॉलीसेक्राइड्स हैं ये दो कैटेगरी के हैं, इनकी क्लासिफिकेशन बहुत अलग अलग तरह से, दो तीन तरह से क्लासिफिकेशन की गई है। आज जो हमने करनी है, जस्ट मैं आपको एक होमोपॉलीसेक्राइड और हेटेरोपॉलीसेक्राइड बताऊंगी। होमोपॉलीसेक्राइड क्या होते हैं? जिसमें सिमिलर टाइप के मोनोसेक्राइड्स, मतलब सेम टाइप के मोनोसेक्राइड्स जुड़ेंगे तो हमारे पास होमोपॉलीसेक्राइड बनेंगे, डिफरेंट टाइप के मोनोसेक्राइड्स जुड़ेंगे तो हमारे पास हेटेरोपॉलीसेक्राइड्स बनेंगे। ठीक है, होमो एंड हेटेरो। एग्जाम्पल आपने सही से याद रखनी है, सेलुलोज, ग्लाइकोजन और स्टार्च, ये किस में आएंगे? होमोपॉलीसेक्राइड में। और हेटेरोपॉलीसेक्राइड में हेमीसेलुलोज, काइटिन और पेप्टिडोग्लाइकन। सेलुलोज और हेमीसेलुलोज मैंने आपको सेल वॉल में बताया था, थोड़ा सा डिफरेंस है सेलुलोज और हेमीसेलुलोज में। ग्लाइकोजन और स्टार्च की बात करें तो ये रिजर्व फूड मटेरियल रहते हैं। एनिमल्स में ग्लाइकोजन एक्ट करता है as a reserve food material, plants में स्टार्च एक्ट करता है as a reserve food material. Hemicellulose cell wall का कंपोनेंट है। काइटिन और पेप्टिडोग्लाइकन की बात करें, काइटिन जो है वो भी सेल वॉल का कंपोनेंट है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ फंजाई में, सब में नहीं, सिर्फ फंजाई में। और हमारे पास जो पेप्टिडोग्लाइकन है, पेप्टिडोग्लाइकन भी सेल वॉल का कंपोनेंट है, लेकिन किसमें? प्रोकैरियोट्स या बैक्टीरियल सेल में।
ठीक है तो ये आपने चीज़ें याद रखनी है। सेलुलोज, ग्लाइकोजन और स्टार्च आएँगे होमोपॉलीसेक्राइड में, हेटेरोपॉलीसेक्राइड में क्या आएगा? काइटिन, हेमीसेलुलोज एंड पेप्टिडोग्लाइकन। बाकी हमारे पास पॉलीसेक्राइड जो हैं, अभी इनकी फर्दर क्लासिफिकेशन है, वो हम कल करेंगे क्योंकि ज़्यादा लंबा हो जाएगा तो वो हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। आज हम यहीं तक रखते हैं। Thank you so much.